हेलो गाइस, आज हम इस WordPress theme development के मॉड्यूल में देखेंगे कि हम इनर पेजेस में कैसे कॉल करते हैं डिफ़ॉल्ट पेजेस को। डिफ़ॉल्ट पेजेस को कॉल करने का मतलब क्या है कि आपके पास एडमिन में क्या होता है, हम जब एडमिन को देखते हैं तो एडमिन जब ओपन करते हैं तो वहाँ पे हम पेजेस को बनाते हैं। तो जब हम पेजेस को बनाते हैं तो वहाँ पे हम बताते हैं कि ये जो page बन रहा है वो किसके लिए, मतलब किस page पे कॉल होगा, कहाँ पे कॉल होगा। तो default page कॉल होता है WordPress का। अब default page कौन सा होता है WordPress का, ये क्लियर करते हैं। देखिए default page जो WordPress का होता है वो होता है page.php. अगर आपने जैसे इंडेक्स page बनाया, इंडेक्स page पे आपने काम किया, ठीक है, इंडेक्स page कॉल हो रहा है आपके सामने। एक्चुअल में होता क्या है, मैं देखो क्लियर करता हूँ आपको, थीम से रिलेटेड जो चीजें हैं वो अभी क्लियर करते हैं। जैसे index.php का हम यूज ब्लॉगिंग के लिए करते हैं, ब्लॉग्स के कॉन्सेप्ट के लिए करते हैं, और page.php का यूज हम बाकी के सारे पेजेस के लिए करते हैं। अगर आपको कोई कस्टम डिजाइन बनाना है, जैसे आप कह रहे हैं कि नहीं मुझे तो डिजाइन का लेवल बदलना है और अपने अकॉर्डिंग कुछ कस्टमाइजेशन करना है, तो हम टेम्पलेट पे जाते हैं। तो तीन चीजों पे ही पूरा लॉजिक होता है। एक होता है इंडेक्स, इंडेक्स डिफॉल्ट में हमारा क्या हो रहा था, कॉल ही हो रहा था। अब page.php के रोल को समझते हैं। page.php default page होता है WordPress का, ये मैं बार बार आपको कह रहा हूं जिससे आप इसको क्लियर समझ पाए। तो जो default page होता है वो कौन सा होता है, page.php। उस पर हेडर कैसे कॉल होगा, फुटर कैसे कॉल होगा, और हम यहाँ पे एक फंक्शन का यूज करेंगे the_title. अब देखिए the_title WordPress का फंक्शन है, WordPress का पहले से बना हुआ फंक्शन है। इसका काम होता है आपके page का टाइटल गेट करना। जैसे मैंने अबाउट अस पे क्लिक किया तो अबाउट अस पे क्लिक करते ही अबाउट का डेटा आ जाना चाहिए, ये क्लियर है। अभी मैं डेटा में मैं क्या करूंगा, मैं क्लियर बता रहा हूं, मैं डेटा में अभी आपको डिस्क्रिप्शन नहीं ला के दिखाऊंगा, केवल page का नाम दिखाऊंगा। आगे के पार्ट्स में हम डिस्क्रिप्शन लेके आएंगे, इमेज लेके आएंगे, शॉर्ट डिस्क्रिप्शन लेके आएंगे, बहुत सारी चीजें लेके आएंगे जो आपके लिए क्या होंगी, काम होंगी। यहाँ पे हम पूरा कोडिंग का पार्ट करने वाले हैं जिससे आप इसको समझ पाए कि हमने थीम का काम कैसे किया है। तो चलिए हम देखते हैं कि हम डिफॉल्ट जो page होता है उसको कॉल कैसे करते हैं, page.php आपके कॉल कैसे होती है, ये सारी चीजों को क्लियर करते हैं जिससे आप इस पे क्या कर पाएंगे, काम कर पाएंगे। देखिए ये हमारी वेबसाइट है और एक बार मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एडमिन को ओपन कर देता हूँ आप, आप लोगों के सामने, जिससे आपको क्लियर पता चल जाए कि एडमिन आपका ओपन हो चुका है और उसमें page का नाम हमने क्या दिया है, टाइटल क्या दिया है, ये सारी चीज़ें हम देख लेंगे। और यहाँ से मैं लॉगिन करता हूँ एक बार। देखिए लॉगिन करने के बाद एडमिन का डैशबोर्ड क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। अपना डैशबोर्ड ओपन हो गया, देखिए ये डैशबोर्ड दिख रहा है। मतलब मैं ये समझाना चाह रहा हूँ कि मैं अगर पेजेस पे जाता हूँ, जैसे ये अपना page है, हमने यहाँ पे तीन page बनाया है, अबाउट है, गैलरी, होम है। तो चलो होम के लिए तो मैं आगे आपको पार्ट्स बताऊंगा कि टेम्पलेट कॉल करेंगे। अभी होम पे इंडेक्स कॉल नहीं हो रहा है, ये मैं आपको क्लियर करता हूँ। अभी इंडेक्स वेबसाइट को ओपन करते ही कॉल हो जाता है। तो ये जो page है ये होम नहीं है। होम पे क्लिक करता हूँ, देखो होम पे कुछ आता ही नहीं है, आप नोटिस करिए होम पे कुछ नहीं आया। तो ये तो क्लियर है कि होम पे ये वाला पार्ट कॉल नहीं हो रहा। होम पे कैसे पार्ट कॉल होगा वो भी हम क्लियर कर लेंगे।
अभी page.php का रोल क्या होगा, देखिए क्लियर करता हूं। जब तक आप किसी page का टेम्पलेट नहीं बनाते हैं, टेम्पलेट मतलब कस्टम डिजाइन नहीं करते, टेम्पलेट नहीं बनाते हैं, तो हर page के लिए आपका page.php कॉल होगा। होम के लिए भी page.php, अबाउट के लिए भी, गैलरी के लिए भी, और जितने भी page बनाऊंगा सबके लिए भी page.php क्या होगा, डिफॉल्ट में कॉल होता है। ये WordPress की फंक्शनिंग है कि अगर आपने कोई page बनाया और page बना के आप क्लिक करते हैं तो ये डिफॉल्ट में page.php को टारगेट करता है। देखिए page.php कॉल हो रही है क्योंकि हमने बना रखी है। देखिए मैं आपको बताता हूँ, देखिए यहाँ पे आप नोटिस करिएगा, यहाँ पे page.php बनी हुई है। अगर आपको देखना है कि ये कॉल हो रही है, देखिए मैं आपको क्लियर कर रहा हूँ, बाकी सब पेजेस के लिए page.php कॉल हो रही है, होम, अबाउट, कोर्स, गैलरी। और जो हमारा लोकल होस्ट और जो हम नाम लिखते हैं उसके लिए इंडेक्स कॉल होता है। डिफॉल्ट में वो इंडेक्स को टारगेट कर रहा है, इंडेक्स को टारगेट कर रहा है, ये क्लियर है कि इंडेक्स टारगेट हो रहा है, मगर इंडेक्स किसी पर्टिकुलर page का पार्ट नहीं है। मतलब इंडेक्स को आप होम से नहीं कह सकते, इंडेक्स को आप अबाउट पे नहीं कह सकते, कोर्स पे नहीं कह सकते। इंडेक्स डिफॉल्ट में कॉल हो रहा है और इंडेक्स पे हमने डिजाइन को क्या किया था, सेटअप भी किया था। अब मैं इनर पेजेस को कैसे सेट करता हूँ वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए यहाँ पे मैं हेलो लिखता हूँ, आपको पता चल जाएगा कि ये कॉल हो रहा है कि नहीं हो रहा। देखिए मैं यहाँ पे हेलो लिखता हूँ और यहाँ पे जाके क्या करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ और आपके सामने क्लियर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे हेलो कॉल हो रहा है, तो क्लियर है कि अबाउट, कोर्स, गैलरी जितने भी page बनाऊंगा यहाँ पे आपका page.php क्या होगी, कॉल होगी, ये क्लियर है। देखिए अब आते हैं लॉजिक की, हमें तो क्या करना है, हेडर भी चाहिए, मैं आपको क्लियर कर रहा हूँ क्योंकि फुटर भी चाहिए, अपने को डिजाइन तो चाहिए। तो आपको हेडर फुटर हर जगह पे कॉल करना पड़ेगा। अगर मैंने टेम्पलेट बनाया उस पर भी हेडर कॉल होगा, अगर मैंने कोई इंडेक्स पे काम किया उस पर भी हेडर कॉल करना है, अगर मैं page.php पे काम कर रहा हूँ वहां भी हेडर को कॉल करना है। तो फंक्शन तो सेम ही होगा, गेट हेडर। बस समझाना ये था कि जो भी ये page.php है ये टारगेट कर रही है हर page को, हर page को टारगेट करने का मतलब अबाउट, कोर्स, गैलरी जितने भी page बनाऊंगा ये डिफॉल्ट में कॉल होगा, जब तक आप टेम्पलेट का लॉजिक नहीं बनाएंगे। तो टेम्पलेट तो अभी मैंने आप लोगों को बताया नहीं है, और मैं यहाँ पे जाके इसको कॉल कर देता हूँ। देखिए गेट फुटर, अगर आपको देखना है कॉल हो रहा है, देखिए हाँ कॉल होगा, क्लियर है। यहाँ पे मैं रिफ्रेश करूंगा, आपका हेडर और फुटर कॉल होगा। देखिए यहाँ पे स्पेल गलत हो गया, आप यहाँ पे गेट फुटर लिखेंगे, गेट फुटर लिखते ही फुटर भी क्या होगा आपका कॉल हो जाएगा। देखिए हेडर और फुटर कॉल हो रहा है, क्लियर। देखिए यहाँ पे हेडर आ रहा है और फुटर आ रहा है। अब जब मैंने क्लिक किया होम पे तो यहाँ पे बीच में page का नाम होम आना चाहिए, अबाउट पे क्लिक किया तो अबाउट आना चाहिए, गैलरी पे क्लिक किया तो गैलरी आना चाहिए। तो हम क्या करते हैं, मैंने एचटीएमएल डिजाइन बना रखा है। देखिए मैं यहाँ पे अबाउट पे जाता हूँ, ये अपना हेडर तक तो मैंने हेडर में रख रखा है, बीच वाला जो मिडिल वाला एरिया है मैं इसको कॉपी करता हूँ और कॉपी करके अपने बीच में page के बीच में क्या कर देता हूँ, पेस्ट कर देता हूँ। देखिए यहाँ तक इसको कॉपी किया और कॉपी करके page के बीच में यहाँ पे पास कर दिया और मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ तो डिजाइन का कुछ पोर्शन बना हुआ आ जाएगा। देखिए आ भी रहा है। अब ये डेटा मैं हटा दूंगा एक बार। मैं क्या करता हूँ, ये जो पैराग्राफ आ रहा है ये मैं हटाऊंगा क्योंकि ये तो मैं डायनेमिक डायनेमिक लेके आऊंगा और आपको बताऊंगा। तो ये जो पी टैग का पूरा पोर्शन आ रहा है ये हटा देंगे हम यहाँ से, ये पूरा हटाते हैं एक बार। इसको मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, हटा दिया और मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ।
देखिए हट गया। और यहाँ पे जो ये नाम है, जैसे मैं अभी गैलरी पे करूँ तो गैलरी पे भी यही कॉल होगा, अगर मैं होम पे करूँ तो होम पे भी यही कॉल होगा, अबाउट पे करूँ तो अबाउट पे भी यही कॉल होगा, क्योंकि page.php में मैंने डेटा क्या कर दिया, स्टैटिक रख दिया। अब अपने को लॉजिक ये लगाना है कि अगर मैंने अबाउट पे क्लिक किया तो यहाँ पे अबाउट लिखा हुआ आना चाहिए, अगर मैंने गैलरी पे क्लिक किया तो यहाँ पे गैलरी लिखा हुआ आना चाहिए, और ये होम ऐसे ही रहना चाहिए। ठीक है, होम हम यहाँ पे ऐसे ही रखते हैं, होम स्लैश ये, और होम पे ये कहाँ पे जाना चाहिए, होम पेज पे चला जाना चाहिए। तो वो कैसे होगा, क्या तरीका होगा, वो पूरा पोर्शन हम क्या करेंगे अभी क्लियर करेंगे। page.php हर पेज के लिए कॉल होती है, ये क्लियर समझ जाइए कि page.php ने क्या काम किया कि मैं हर पेज पे कॉल होंगी। इंडेक्स के लिए बस आपका जो खोलते हो आप, जैसे लोकल होस्ट स्लैश फोल्डर का नाम, वहां पे index.php क्या हो जाती है, कॉल हो जाती है। अब आते हैं कि मैं अगर होम पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे होम आना चाहिए, अबाउट पे क्लिक करता हूँ तो अबाउट आना चाहिए। तो ये कैसे होगा, बहुत सिंपल सा तरीका। देखिए आप जाएंगे यहाँ पे और जो आपने यहाँ पे लिखा है, जैसे यहाँ पे देखिएगा अबाउट अस लिखा हुआ है, तो अपने को बस एक फंक्शन यूज करना है, पीएचपी स्टार्ट करना है, क्लोज करना है और the title, दो the title मुझे बताना ही था आप लोगों को। तो the title का काम होता है टाइटल, पेज का टाइटल निकालना। तो पेज का टाइटल अभी क्या है, अबाउट है। देखिए मैं रिफ्रेश करता हूँ, यहाँ पे अबाउट आ जाएगा, अबाउट आ रहा है देखिए, और मैं the title को यहाँ भी यूज कर लूंगा, यहाँ भी देखिए। तो the title क्या कर रहा है, डायनेमिकली टाइटल लेके आ रहा है। अगर आपने यहाँ पे गैलरी पे क्लिक किया तो गैलरी आएगा, देखिए होम पे क्लिक किया तो होम आएगा। अब यहाँ पे जाते हैं और यहाँ पे मैं अगर इसको हटाता हूँ तो आपका इंडेक्स पेज खुल जाएगा। अब हम मैं लॉजिक ये बताऊंगा कि होम पे आप चाहते नहीं, होम पे तो डायरेक्ट इंडेक्स पेज ही खुले, तो वो कैसे होगा वो भी हम क्या कर लेंगे, क्लियर कर लेंगे। अभी ये तो क्लियर है कि page.php डिफॉल्ट हर पेज पे क्या हो रही है, कॉल हो रही है, और the title का काम है पेज का टाइटल लेके आना। पेज का टाइटल मतलब पेजेस में चलते हैं, और जो आपने ये नाम दिया ये नाम आपके सामने क्या हो रहा है, प्रिंट हो रहा है। देखिए अब लॉजिक ये है कि मैं यहाँ पे होम पे क्लिक करता हूँ तो होम से ये मेन वेबसाइट पे चला जाना चाहिए, मतलब local host WsCube Tech. वैसे होम पे ये यूआरएल बनेगा नहीं, हम होम को क्या कर देंगे आगे चल के अलग कर देंगे। मैं अबाउट पे ये लॉजिक समझाता हूँ। अबाउट पे ठीक है, ये अबाउट आ रहा है, यहाँ पे होम पे क्लिक करते होम पेज पे जाना चाहिए। होम पेज पे जाने का मतलब इस होम पेज की नहीं बात कर रहा हूँ मैं, वेबसाइट के होम पेज की बात कर रहा हूँ। जस्ट एग्जाम्पल के लिए मैंने इस वेबसाइट को ओपन किया, ये आपका होम पेज है, ये यहाँ पे कैसे जाएगा ये पूरा हम क्या करते हैं क्लियर करते हैं। देखिए तो यहाँ पे देखिए एक जावा स्क्रिप्ट का ऑन क्लिक करके विंडो डॉट लोकेशन लगा रखा है, आपको ये नहीं लगाना, ये मैं आपको क्लियर करता हूँ। यहाँ पे आपको एंकर टैग स्टार्ट करना है, एंकर टैग मतलब ए एच रेफरेंस वाला टैग, यहाँ पे मैं ए एच रेफरेंस स्टार्ट करता हूँ और इस आई के बाद क्लोज कर देता हूँ यहाँ पे देखिए। और आपको एक फंक्शन यूज करना है, पीएचपी स्टार्ट करना है, पीएचपी क्लोज करना है। यहाँ पे एक फंक्शन है इको साइट टाइटल। देखिए साइट टाइटल आपके वेबसाइट का, सॉरी साइट यूआरएल, आपको साइट यूआरएल यूज करना है। साइट यूआरएल का काम होता है आपकी वेबसाइट का यूआरएल निकालना, जैसे local host WsCube Tech, ये मतलब होम पेज तक का यूआरएल क्या करेगा, ले लेगा। होम पेज ऐसे मैं कह सकता हूं कि वेबसाइट जब खुलती है वो हमारा क्या होता है, होम पेज। तो वेबसाइट खुलने वाला पोर्शन यही है, ये यहाँ तक का पाथ वो ले लेगा। मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ, रिफ्रेश करके गैलरी पे जाता हूँ और गैलरी पे जाके होम पे क्लिक करता हूँ। होम पे क्लिक करते ही आप वेबसाइट के फ्रंट पेज पे चले जाएंगे, ये फ्रंट पेज हो गया।
अब लॉजिक ये है कि मैं अबाउट पे जब क्लिक करता हूँ या होम पे क्लिक करता हूँ, देखिए होम पे क्लिक पे तो ये खुलना नहीं चाहिए, होम पे भी आपका इंडेक्स पेज ही टारगेट होना चाहिए। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे जाना है अपीयरेंस के अंदर कस्टमाइज में जाना है। देखिए कस्टमाइज में जाके होम पेज सेटिंग करना है, होम पेज सेटिंग में स्टैटिक फ्रंट पेज कर देना है और यहाँ से पोस्ट पेज आप बता दोगे कि मेरा पोस्ट पेज क्या है, होम है, और यहाँ से पब्लिश कर देना है। अब मैं यहाँ पे जाता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ। अब आपका क्लियर है कि होम पेज और जो आप वेबसाइट खोलोगे वो मैंने दोनों सेम कर दिए, दोनों एक ही पिंच पे क्या होंगे, खुलेंगे। और अबाउट के लिए अब आपका page.php खुलेगा, जैसे गैलरी के लिए गैलरी और यहाँ पे अबाउट के लिए अबाउट। तो page.php में केवल मैंने इतना बनाया बताया कि आप यहाँ पे पेज का टाइटल गेट कर पाए। page.php में हम सारा काम करेंगे, यहाँ पे हम डिस्क्रिप्शन लेके आएंगे, यहाँ पे हम इमेज लेके आएंगे। जैसे हम बात करें एडमिन में जाते हैं और एडमिन में जाके अगर देखते हैं तो अगर हम पेज का इमेज ऐड कर पाते हैं, जैसे मैं यहाँ पे अबाउट पे जाता हूँ, अबाउट पे जाके देखता हूँ तो WordPress हमें क्या कर रहा है, टाइटल दे रहा है, डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन दे रहा है, पर पेज में आप देखते हैं इमेज का ऑप्शन नहीं आया। तो इमेज का ऑप्शन लाने के लिए भी आपको फंक्शन का यूज करना पड़ेगा। हम फंक्शन का यूज करेंगे तो इमेज आपके इस पैनल में दिखेगा और उसको वेबसाइट पे क्या कर पाएंगे, डिस्प्ले कर पाएंगे। तो आगे के पार्ट्स में हम पूरा क्लियर करेंगे कि आप डिस्क्रिप्शन कैसे लेके आएंगे, जो मैंने यहाँ पे लिखा वो मेरे पेज पे कैसे कॉल होगा, और जो मैंने इमेज सेलेक्ट की तो वो इमेज कैसे आएगी, वो पूरा प्रोसेस हम क्या करने वाले हैं, करने वाले हैं, प्रैक्टिकली करने वाले हैं। ये चीजें आपके लिए बेनिफिशियल होंगी, आप एक तरह से अपनी थीम यहाँ पे क्या कर पाएंगे, डेवलप कर पाएंगे। Thank you so much guys.